Hello learners, welcome to channel. तो Lucknow university ने bpharm कोर्स में admission के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है। तो bpharm कोर्स में Lucknow university में जो admission था वो पहले यूपीटीएससी की काउंसलिंग के जरिए होता था। तो जैसा कि आपको पता है कि यूपीटीएससी की काउंसलिंग bpharm कोर्स के लिए अभी स्टार्ट नहीं हुई है। तो इस बार bpharm कोर्स में admission के लिए Lucknow university ने खुद का जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पर ओपन कर दिया है। तो इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंस में 2024-25 सेशन में अगर आप bpharm कोर्स में admission चाहते हैं तो cuet 2024 का एग्जामिनेशन आपने दिया होना चाहिए। तो अगर आपने cuet 2024 का एग्जामिनेशन दिया है bpharm कोर्स के लिए तो आप 7 सितंबर से यानी आज से 16 सितंबर 2024 तक जो है इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको जो है इस लिंक पे आना होगा, जहां पे आप देख सकते हैं कि आपको अपना नाम, middle name, last name, date of birth, email ID, mobile number, फिर फादर्स की डिटेल, फादर का नाम, middle name, last name, mother की detail, first name, middle name, last name. उसके बाद फिर आपको पर्सनल डिटेल यानी कि जेंडर आपका क्या है, डोमिसाइल यूपी के हैं कि बाहर के हैं, सेलेक्ट करना है यहाँ पर जो है कास्ट अपना, फिर कास्ट का सर्टिफिकेट नंबर अगर, अगर जो है एप्लीकेबल है तो, nationality, ID proof number, religion, Aadhaar card, blood group, EWS category है तो आईडी प्रूफ की डिटेल यहाँ पर आपको जो है देनी पड़ेगी। फिर उसके बाद एड्रेस जो है वो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि आपसे कहाँ पे कम्युनिकेशन किया जा सकता है, आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देनी होगी। अगर सेम है तो सेम एज अबव भी आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर अप्लाइड फॉर, तो यहाँ पर bpharm कोर्स आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन डिटेल आपसे मांगी जाएगी, हाई स्कूल के मार्क्स, हाई स्कूल के ऑब्टेन मार्क्स, हाई स्कूल कौन सी university मतलब कि हाई स्कूल का बोर्ड क्या है, फिर इंटरमीडिएट के मार्क्स, इंटरमीडिएट में कितने आपके आए वो मार्क्स यहाँ पर फिल करना है, फिर इंटरमीडिएट का कौन सा बोर्ड है, cuet ug का स्कोर यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद फिर स्कोर कार्ड जो है cuet ug का जो स्कोर कार्ड है वो भी आपको यहाँ पर अपलोड करना है, फोटोग्राफ भी आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद कैप्चा कोड, फिर सेव एंड नेक्स्ट करना होगा। फिर आगे की जो फॉर्मेलिटी जो पेमेंट है वो आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। पेमेंट आप ये मान के चलिए कि one thousand rupees registration fees आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो bpharm कोर्स की फीस जो है Lucknow university से वो eighty to ninety thousand per year के बीच में आपका यहाँ पर पड़ेगा। क्लियर। तो यूजीसी जो है bpharm की एलिजिबिलिटी के लिए आपको पता है कि इंटरमीडिएट और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन होना चाहिए। लास्ट 5 ईयर में आपने ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन दिया हो with physics and chemistry as a compulsory subject with math और बायोलॉजी। क्लियर। तो आपने फिजिक्स केमिस्ट्री तो पढ़ी ही पढ़ी हो, साथ ही साथ आपने मैथ या बायो में से कोई एक सब्जेक्ट आपने पढ़ा है। फिजिक्स और केमिस्ट्री में 50% होना चाहिए, बायोलॉजी और मैथ में भी 50% होना चाहिए। वहीं पर S C S T candidate के लिए 45% होना चाहिए, यानी कि यहाँ पर 5% का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाएगा। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है bpharm कोर्स में admission के लिए। तो आपको रजिस्ट्रेशन के लिए इसी लिंक पर आना होगा। रजिस्ट्रेशन का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हैं। और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो है एलयू की वेबसाइट पर जा सकते हैं और जो इंस्टीट्यूट है इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंस, इस लिंक पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर कोर्स की डिटेल फर्दर मिल जाएगी। और अगर कोई भी आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हेल्पलाइन पर कॉन्टैक्ट करके फर्दर डिटेल ले सकते हैं। तो 7 सितंबर से 16 सितंबर के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना होगा। Wish you all the best, keep watching.